प्यारे बच्चों, CHANAKYA PRATIYOGITA ACADEMY में आपका स्वागत है। मैं माथुर सर NEET के कुछ फिजिक्स के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न समझा रहा हूँ जो पूर्व वर्षों में भी आए हुए हैं, जिसमें पहला प्रश्न है, एक धात्विक तार का द्रव्यमान इतने ग्राम, त्रिज्या इतने मिलीमीटर और लंबाई इतने सेंटीमीटर है, इसके घनत्व के मापन में अधिकतम संभव त्रुटि पूछी है। तो आप जानते होंगे कि त्रुटि निकालने का फॉर्मूला होता है माप में त्रुटि बटे मूलमान गुणा में सौ। तो यदि हम देखें इसके अंदर तो फॉर्मूला इसका ये होता है, घनत्व का आप लोग जानते होंगे, घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन। अब द्रव्यमान तो है लेकिन आयतन नहीं है, और तार जो होता है वो बेलन की तरह होता है, तो जो बेलन का आयतन है वो पाई आर स्क्वायर एल होता है। तो क्या करेंगे बच्चों, M pi R square small L. जब इसका हम फॉर्मूला बनाएँगे प्रतिशत त्रुटि का, तो आप जानते हैं delta D upon D into hundred, M के लिए बना लेंगे delta M upon M into hundred. Shortcut में करना है हमको, तो आर आप जानते हैं ऊपर जाके पावर माइनस की, लेकिन प्रतिशत में हमेशा प्लस में रहता है, तो टू आगे आ जाएगा delta R upon R into hundred, और ऐसी एल के लिए delta L upon L into hundred. इन सब में इसके मान लगा देंगे इसके अंदर। तो डेल्टा एम कितना है, point zero zero two upon में पॉइंट फोर और इंटू में hundred, plus two delta R कितना, point zero zero one, R की वैल्यू पॉइंट थ्री इंटू में हंड्रेड, प्लस डेल्टा एल कितना है, पॉइंट जीरो टू अपॉन में फाइव और इंटू में हंड्रेड। इसको मैथमेटिकल सॉल्व कर लेंगे, इसके पॉइंट से इसका पॉइंट काटने केवल टू जीरो नीचे बढ़ेंगे, हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा। इसके पॉइंट से पॉइंट तो केवल एक जीरो नीचे बढ़ेगा, तो इससे एक जीरो इसका कैंसिल हो जाएगा। दो जीरो इसके बढ़ेंगे तो हंड्रेड से हंड्रेड इसका कैंसिल हो जाएगा। तो मैथमेटिकल सॉल्व करूँ तो ये तो हो गया वन अपॉइंट टू यानी कि पॉइंट फाइव। इसको सॉल्व करें तो ये हो जाएगा टू अपॉन थ्री यानी पॉइंट सिक्स सिक्स। इसको सॉल्व करें तो ये हो जाएगा टू अपॉन फाइव यानी कि पॉइंट फोर। और इन सबको हम ऐड करते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली ये वन पॉइंट फाइव सिक्स आता है, वन पॉइंट फाइव सिक्स। और अब देखें वन पॉइंट फाइव सिक्स के इक्वल क्या है, वन पॉइंट सिक्स, यानी इसका जो आंसर है वो कितना होगा, वन पॉइंट सिक्स। तो बच्चों समझ में आया होगा, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, अक्सर आता है, लेकिन बच्चे इसको सोच के कंफ्यूज हो जाते हैं। तो वन पॉइंट फाइव से अप्रॉक्सीमेटली आया है, जो किसके इक्वल है, वन पॉइंट सिक्स के इक्वल है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं इसी में ही।
अब सेकंड क्वेश्चन है कि समतलीय कोण एवं घन कोण में होता है। तो प्यारे बच्चों, आप जानते हैं अक्सर हम ये पढ़ते हैं कि कोण का ना कोई मात्रक ना कोई विमीय सूत्र होता है, जबकि ये गलत है। कोण का मात्रक रेडियन या डिग्री और घन कोण का मात्रक स्टेरेडियन होता है, लेकिन इनका विमीय सूत्र कोई नहीं होता। तो it means अगर हम इनके उसमें देखें ऑप्शंस में ना कोई मात्रक ना कोई विमा, रॉन्ग है। मात्रक एवं विमा दोनों, ये भी रॉन्ग है। लेकिन जो इसमें थर्ड ऑप्शन दे रखा है, अगर आप उसको देखेंगे तो थर्ड ऑप्शन के अंदर मात्रक पर कोई विमा नहीं, it means this option are correct, ये ऑप्शन आपका सही है, क्योंकि इसमें आपको देख रहे हैं कि मात्रक तो है लेकिन कोई विमा नहीं है। और यही क्वेश्चन में आप समझने का प्रयास करेंगे, कोण एवं घन कोण, मात्रक तो होता है लेकिन इसका कोई विमीय सूत्र नहीं होता। इसी क्रम में तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, NEET में 2021 में आया हुआ क्वेश्चन है बच्चों ये। इसमें देखो लिखा है कि ई तथा जी की विमा होगी। ई है ऊर्जा और जी है गुरुत्वाकर्षण नियतांक। निकालने के इसके बहुत सारे मेथड हो सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक इजी सा मेथड बता रहा हूं इसके लिए। तो मेथड क्या होगा देखें, ई अपॉन जी। तो प्यारे बच्चों ई जो है वो ऊर्जा है, और ऊर्जा और कार्य एक ही बात है। तो ऊर्जा या कार्य, कार्य को मैं तो बल गुणा विस्थापन से इसको सॉल्व करूंगा, जो कि शॉर्टकट मेथड हमें यूज करना है। और जी का फॉर्मूला न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियम से अगर हम लिखेंगे तो G M one M two upon R square. तो यहाँ से जी का फॉर्मूला बन जाएगा F into R square upon M square. तो बच्चों देखो एफ से एफ कैंसिल हो जाएगा और एक आर से आर कैंसिल हो जाएगा, एम स्क्वायर ऊपर पहुंच जाएगा, एम स्क्वायर अपॉन आर बचेगा। तो अगर इसका मात्रक पूछता है कोई तो किलोग्राम स्क्वायर और बटे मीटर। अगर इसका विमीय सूत्र पूछता है तो आप जानते हैं एम की पावर टू और नीचे आ जाएगा एल, और जब मैं एल को ऊपर लेके जाऊंगा तो एम की पावर टू, एल की पावर माइनस वन और टी की पावर जीरो। तो ये शॉर्टकट मेथड है। पता लगा हम ई को तोड़ रहे हैं हाफ एम वी स्क्वायर में, तोड़ रहे हैं एम जी एच में, फिर उसको ब्रेक कर रहे हैं एफ को एम इंटू एम में। तो उससे ईजी मेथड ये है कि एफ से एफ कैंसिल हो जाएगा, एक आर से आर कैंसिल हो जाएगा, एम स्क्वायर ऊपर पहुंच जाएगा। तो इसका विमीय सूत्र है कौन सा बच्चा बच्चों, तो एम स्क्वायर एल का टी बार, यानी फर्स्ट ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। Thank you.